जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Zee5 आज की डेट में लगातार कुछ इस तरह का कंटेंट लेकर सामने आ रहा है जिसको कि आप एक फैमिली एंटरटेनर के रूप में एक सबसे ऊपर, सबसे टॉप पे रख सकते हैं। चाहे आप उनकी कोई भी वेब सीरीज़ अभी हाल फिलहाल की उठा कर देख लीजिए या मूवी उठा कर देख लीजिए, हर कोई बिल्कुल अप टू the mark रहती है। इसी फहरिस्त में रिलीज हुई United Kacche, जिसमें कि Sunil Grover मुख्य किरदार में दिखाई दे रहे हैं। लेकिन सबसे अहम बात और सबसे एक्साइटिंग बात जो मुझे लगी है इस वेब सीरीज़ को देखकर वो ये है कि United Kacche में Sunil Grover के साथ साथ मौजूद हैं सतीश शाह। सतीश शाह का मैं एक लंबे अरसे से फ़ैन रहा हूँ और लिटरली मानिए वो जहाँ पर भी मौजूद रहते हैं एक्टिंग में चार चांद लगा देते हैं। आज की डेट में हम लोग बात करें तो ओटीटी के ऊपर ऐसा कंटेंट बनाया जाता है जिसको कि आप फैमिली के साथ नहीं बल्कि सिर्फ अकेले में ही बैठ के देख सकते हैं। United Kacche उसी के ऊपर एक अपवाद है। ये एक ऐसी वेब सीरीज़ है जिसको कि आप पूरी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं और एंजॉय भी कर सकते हैं बिना कानों में ईयरफोन लगाए, फॉर ऑब्वियस रीजंस। सबसे बड़ी बात, अभी पिछले के कुछ समय में हम लोगों ने जिस तरह की वेब सीरीज़ देखी है वो काफ़ी ज़्यादा इंटेंस, काफ़ी ज़्यादा सीरियस रहती हैं और इंडिया पाकिस्तान को लड़ते हुए ही दिखाया जाता है। तो जो लोग इस चीज़ से परेशान हो चुके हैं उनके लिए भी ये वेब सीरीज़ बिल्कुल अप टू the mark है, क्योंकि इसमें फॉर अ चेंज इंडिया और पाकिस्तान वालों को साथ में रहते हुए दिखाया गया है। अगर हम इस वेब सीरीज़ की कहानी की बात करें तो ये कहानी है टैंगो की, जो कि पंजाब का रहने वाला है। उसके दिमाग में बस एक ही ख्याल है कि भाई आप एक पंजाबी तब तक नहीं कहलाओगे जब तक कि आप अपने पुरखों की ज़मीन को गिरवी रख कर विदेश ना चले जाओ। वो भी इसी कांड को करने की प्रोसेस में अपनी ज़मीन को गिरवी रखता है, अपने घर वालों को बिना बताए, और चला जाता है इंग्लैंड काम की तलाश में। लेकिन यहाँ पर एक ग्लिच है। ग्लिच ये है कि भैया उसने ये सब काम किया है इलीगली, मतलब डॉक्यूमेंट्स जो है उसके पूरे के पूरे फॉर्ज्ड है। और इसीलिए उसको वहाँ पर पता चलता है कि भाई जितने भी देसी होते हैं ना, चाहे वो इंडियन हो, बांग्लादेशी हो, पाकिस्तानी हो, इन सभी को वहाँ पर बुलाया जाता है कच्चे, मतलब कि इलीगल माइग्रेंट्स। अब वो यहाँ से पैसा वैसे के बंदोबस्त करके इंग्लैंड तो पहुँच जाता है, लेकिन वहाँ पर जाकर जब कुछ रूल्स में बदलाव होते हैं, कुछ चेंजेस आते हैं, तब उसको पता चलता है कि अब उसका इंग्लैंड में रहना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। और जितने भी उसके फ्लैटमेट्स हैं जिनके साथ वो वहाँ पर रह रहा है, जिनमें कि वहाँ पर बांग्लादेशी भी हैं, पाकिस्तानी भी हैं, भारतीय तो हैं ही सही, इन सभी के साथ साथ वो भी बहुत बुरा फंस जाता है। अब कैसे ये सब इस पूरी मुश्किल से निकलते हैं, किस तरीके से ये लोग खुद को कोप अप करते हैं कि भाई कि वहाँ की अथॉरिटी से, वहाँ की गवर्नमेंट से किस तरीके से खुद को बचाना है, बस इसी पूरे बंदरबाट में ये पूरी की पूरी वेब सीरीज़ बुनी गई है, जो कि देखने में काफ़ी हल्की और गुदगुदाने वाली है। इसके बाद बात करें एक्टिंग की, तो भाई Sunil Grover का क्या ही कहना। Sunil Grover जिस भी किरदार में जाता है मतलब एक अलग ही लेवल पर छा जाता है ये बंदा। सतीश शाह के बारे में मैंने आपको शुरुआत नहीं बताया, इनके बारे में तो एक्टिंग को लेकर कुछ ना ही बोला जाए तो बेहतर है। चाहे हम लोग बात करें सजाद की, जो कि मनु ऋषि के किरदार में है, श्याम बनर्जी, जरीन, डे-, डेजी पटेल, जैस्मीन या फिर कुलजीत कौर, मतलब ये सब के सब जितने भी कलाकार हैं इसमें, ये सब के सब अपने एरिया के मंझे हुए कलाकार हैं। चाहे आप टीवी की बात कर लें या फिर स्टेजेस की बात कर लें, इनकी एक्टिंग का आप लोग हर जगह मान सकते हैं। मानव शाह और धर्मपाल ठाकुर ने इस वेब सीरीज़ को डायरेक्ट किया है और उन्होंने सबसे अच्छी चीज़ जो रखी है वो ये है कि इस वेब सीरीज़ के जो एपिसोड्स हैं वो सिर्फ 20 से 25 मिनट के हैं। तो ऐसा नहीं है कि आपको इसे अगर बिंज वॉच करने के लिए बैठना है तो आपको 10-12 घंटे निकाल कर बैठना पड़ेगा, नहीं, 20-25 मिनट आपको निकाल कर बैठना है, यूं ही फटाफट खत्म हो जाएंगे और आपको पूरा मज़ा भी देकर जाएंगे। और इसका ट्रेलर देखने के बाद ही जो एक क्यूरियोसिटी होती है ना कि यार इसको क्यों देखना है, जो एक गाना है ना दिल दा मामला, उसको सुनकर यार लिटरली जो रेट्रो वाली फीलिंग आई है ना, उसको देखकर लगता था कि यार, उसी को सुनकर लगा कि यार नहीं यार ये कुछ एक अच्छी चीज़ आई है। खैर जो भी हो, आखिरी में अगर शॉर्ट कमिंग्स की बात करें तो मुझको तो हाल फिलहाल में कोई नज़र नहीं आई है। आप इस वेब सीरीज़ को Zee5 पर जाकर ज़रूर देखें। अगर आपको समझ में आती है इसकी शॉर्ट कमिंग तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आप अभी तक इस वीडियो में जुड़े हुए हैं मेरे साथ, मतलब कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, तो भाई डिस्क्रिप्शन में जाइए, डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, फटाफट से उसको टच करके मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि जितने भी वीडियोस मेरे अपलोड होते हैं उन सभी के अपडेट आपको तुरंत मिल सके। भाई यूट्यूब पर भरोसा नहीं कर सकते नोटिफिकेशन भेज रहा है कि नहीं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।